नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अब आप लोग मुझे Unacademy पर भी फॉलो कर सकते हैं। फॉलो करने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको प्ले स्टोर में जाकर Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना होगा। उसके बाद सर्च बॉक्स में जाकर आप मुझे फॉलो कर पाएंगे, जहां मैं आपको एसएससी, बैंक और रेलवे संबंधित कोर्स प्रोवाइड करूंगा। अगर आप ये प्रक्रियाएं नहीं कर पा रहे हैं तो आपके पास एक ऑप्शन और भी है। आप नीचे वीडियो का डिस्क्रिप्शन खोलेंगे, जहां पर आपको एक लिंक मिलेगा। लिंक को ओपन करते ही आप हमको डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं।
तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे रेलवे भर्ती 2018 की परीक्षा के संबंध में। तो अगर आपने 24 मई का अमर उजाला का न्यूज़पेपर पढ़ा होगा, उसमें एक खबर थी, अधिक आवेदन आने से परीक्षा टली और ये परीक्षा जो है अगस्त में होने की संभावना है। तो ऐसी स्थिति में हम लोग इस बात को लेकर विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप वास्तव में तैयारी करना चाहते हैं रेलवे भर्ती 2018 के किसी भी पद के लिए, तो आपसे एक निवेदन है, नीचे एक लाल बटन बना होगा जिसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल के माध्यम से लगातार अच्छी से अच्छी और बेहतर तैयारी आपको कराई जाएगी। तो दोस्तों, जितने भी लिंक है वो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप एक एक करके सभी से ऐड हो जाइए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको रेलवे भर्ती परीक्षा से संबंधित प्रैक्टिस सेट, मॉडल पेपर और अच्छी से अच्छी पीडीएफ बिल्कुल फ्री प्रोवाइड की जाएगी। तो दोस्तों, 24 मई अमर उजाला न्यूज़पेपर आप देख सकते हैं, उसमें एक न्यूज़ आई थी कि आप लोगों की जो परीक्षा है वो बहुत ज़्यादा आवेदन आने के कारण टाल दी गई है और ये परीक्षा अगस्त में होना संभावित है। तो दोस्तों, ये एक नोटिस बहुत दिनों पहले वायरल हुआ था कि जो परीक्षा है आपकी रेलवे की ग्रुप डी की वो होगी 12 अगस्त से। तो नोटिस के अनुसार अगर जो न्यूज़पेपर में आया था कि परीक्षा अगस्त में होगी, तो इस स्थिति को देखते हुए ये जो नोटिस है वो बिल्कुल सही मालूम पड़ता है। इसमें लिखा हुआ था कि परीक्षा 12 अगस्त से शुरू होगी। तो अब ये समझ लीजिए कि लगभग ये तय हो चुका है कि आपकी जो परीक्षा है वो 12 तारीख से ही होगी। ये हालांकि ये संभावित है, इसको मैं 100% श्योर नहीं कह सकता हूँ, लेकिन आप ये मान सकते हैं ऐसा संभव है। अब ऐसा बिल्कुल संभव है कि परीक्षा 12 तारीख से प्रारंभ होगी। तो दोस्तों, ऐसी स्थिति में आपकी परीक्षा 12 से 16 तक चलने वाली है, 12 अगस्त से शुरू होगी। तो इसमें देखिए आपकी परीक्षा जिनका नाम ए से होगा, बी से होगा, टी से होगा, क्यू से होगा, ओ से होगा, एल से होगा, एफ से होगा और ई से होगा, ऐसे बच्चों की परीक्षा जो है 12 अगस्त को होगी और उनका एडमिट कार्ड 30/7/2018 को आएगा। जिन व्यक्तियों का नाम आर, वाई, एच और एन से होगा उनकी परीक्षा 18 अगस्त को होगी और उनका एडमिट कार्ड 8 तारीख को आएगा। जिन व्यक्तियों का नाम के, एम और वी से है उनकी परीक्षा 26/8/2018 को होगी और एडमिट कार्ड 25/8/2018 को आएगा। जिन व्यक्तियों का नाम सी I S से है उनकी परीक्षा 9/9/2018 को होगी और एडमिट कार्ड 27/8/2018 को आएगा। जिन व्यक्तियों का नाम U W X Z G P J और डी से होगी उन व्यक्तियों की परीक्षा 16/9/2018 को होगी और एडमिट कार्ड 7/9/2018 को आएगा। तो दोस्तों, जैसा कि न्यूज़पेपर में लिखा होता उस खबर के अनुसार परीक्षा अगस्त में होगी। तब उस स्थिति को देखते हुए ये जो वायरल खबर थी ये सही होती दिखाई दे रही है। आप 100% श्योरिटी से नहीं कहा जा सकता है, लेकिन आपकी जो परीक्षा है वो लगभग 12 अगस्त से ही संभावित है। 12 अगस्त को हो सकता है, एक आध दिन आगे पीछे हो सकता है, कहीं आठ नौ हो सकती है या हो सकता है चौदह पंद्रह हो जाए, लेकिन मुझे जो लगता है कि परीक्षा अगस्त में ही होगी और ये जो शेड्यूल दिया हुआ है हो सकता है इस आधार पर भी हो जाए। तो दोस्तों ये एक बड़ी खबर थी, क्योंकि अभी 24 मई का अगर न्यूज़पेपर आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो उसको जाकर फिर से पढ़ लीजिए। उसमें ये साफ-साफ लिखा हुआ था कि अधिक आवेदन आने की वजह से परीक्षा को टाल दिया गया है और ये परीक्षा अगस्त में होना संभावित है। तो ये जो न्यूज़ इस ये जो खबर वायरल हुई थी ये भी अगस्त की ही थी कि परीक्षा अगस्त में ही होगी। आप देख सकते हैं आठवां महीना जो होता है वो अगस्त का होता है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अगस्त। ये आठवां महीना जो होता है अगस्त का होता है। तो इसमें साफ-साफ दिया हुआ है परीक्षा जो है 12 अगस्त से शुरू होगी और गैपिंग भी है इस परीक्षा में। तो ऐसी स्थिति में आप देख सकते हैं, मुझे जहाँ तक लगता है ये संभावित है कि 12 अगस्त से परीक्षा शुरू हो सकती है। बाकी आगे पीछे एक आध दिन हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों तैयारी शुरू कर दीजिए अच्छे से, समय आपके पास बहुत ही कम है, 2-3 महीना जो बचा है उसको अच्छे से प्रयोग में लीजिए। रेगुलर करंट अफेयर्स पढ़ते रहिए, मैथ रीजनिंग लगातार लगाइए। दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, धन्यवाद।